स्वागत है दोस्तों आपका nikhari Hindi tutorials में। ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। दोस्तों, पंचतंत्र की नई कहानी का नाम है khargosh aur sher। एक समय की बात है, किसी घने जंगल में एक बहुत बड़ा शेर रहता था। वह रोज शिकार पर निकलता और जानवरों को मारने के लिए तेजी से दौड़ने लगता। अपनी भूख मिटाने के लिए दिन में वह एक दो नहीं कई कई जानवरों को मार डालता। जानवर उसे देखते ही डर के मारे बेतहाशा दौड़ने लगते। अगर शेर इसी तरह शिकार करता रहा तो एक दिन ऐसा आएगा कि जंगल में कोई भी जानवर नहीं बचेगा। शेर को रोकने के लिए कोई न कोई उपाय करना अब जरूरी हो गया था। एक दिन जंगल के सारे जानवर इकट्ठा हुए और इस प्रश्न पर विचार करने लगे। अंत में उन्होंने तय किया कि वे सब शेर के पास जाकर उनसे इस बारे में बात करेंगे। जानवर दल के नेता ने शेर से कहा, महाराज, हम आपके पास निवेदन करने आए हैं। आप राजा हैं और हम आपकी प्रजा। जब आप शिकार करने निकलते हैं तो बिना कारण बहुत सारे जानवरों को आप मार डालते हैं और आप सबको खा भी नहीं पाते। इस तरह से तो हमारी संख्या कम होती जा रही है। दूसरा जानवर शेर से बोला, आपसे हमारी विनती है कि आप अपने घर पर ही रहें और हम रोज स्वयं आपके खाने के लिए एक जानवर को भेज दिया करेंगे। इस तरह से राजा और प्रजा दोनों ही चैन से रह सकेंगे। शेर को लगा कि जानवरों की बात में सच्चाई है। उसने पल भर सोचा, फिर बोला, अच्छी बात है, मैं तुम्हारे सुझाव को मान लेता हूँ, लेकिन याद रखना, अगर किसी भी दिन तुमने मेरे खाने के लिए पूरा भोजन नहीं भेजा तो मैं जिस जानवर को चाहूंगा मार डालूंगा। जानवरों के पास तो और कोई चारा बचा नहीं था, इसलिए उन्होंने शेर की शर्त मान ली और अपने अपने घर चल पड़े। उस दिन से हर रोज शेर के खाने के लिए एक जानवर भेजा जाने लगा। इसके लिए जंगल में रहने वाले सब जानवरों में से एक एक जानवर बारी बारी से चुना जाता था। कुछ दिन बाद खरगोशों की बारी भी आ गई। शेर के भोजन के लिए एक नन्हे से खरगोश को चुना गया। वह हैरान रह गया। वह खरगोश जितना छोटा था उतना ही चतुर भी था।
कुछ सोचकर वह सबसे बोला, शेर के हाथों मरना बेवकूफी है। अपनी जान बचाने का कोई न कोई उपाय तो अवश्य करना चाहिए और हो सके तो कोई ऐसी तरकीब ढूंढनी चाहिए जिससे सभी को इस मुसीबत से सदा के लिए छुटकारा मिल जाए। आखिर उसने एक तरकीब सोच ही निकाली। खरगोश धीरे धीरे आराम से शेर के घर की ओर चल पड़ा। जब वह शेर के पास पहुंचा तो बहुत देर हो चुकी थी। भूख के मारे शेर का बुरा हाल हो रहा था। जब उसने सिर्फ एक छोटे से खरगोश को अपनी ओर आते देखा तो गुस्से से बौखला उठा और गरज कर बोला, किसने तुम्हें भेजा है? एक तो पिद्दी जैसे हो, दूसरे इतनी देर से आ रहे हो। किन बेवकूफों ने तुम्हें भेजा है? मैं उन सबको देख लूंगा। नन्हे खरगोश ने आदर से झुककर कहा, महाराज, पहले आप मेरी बात तो सुन लीजिए, फिर आप मुझे और जानवरों को दोष नहीं देंगे। सारे जानवर जानते थे कि मैं बहुत छोटा हूँ, तो आपकी भूख मुझे खाकर शांत नहीं होगी, इसलिए उन्होंने मेरे साथ छह और दूसरे खरगोश भी भेजे थे। लेकिन लेकिन रास्ते में एक शेर मिल गया और उसने सभी खरगोशों को मारकर खा लिया। यह सुनते ही शेर दहाड़ कर बोला, क्या कहा? दूसरा शेर? कौन है वह? तुमने उसे कहाँ देखा? महाराज, बहुत बड़ा शेर है वह और खुद को इस जंगल का राजा बता रहा है। आपको लाने के लिए उसने मुझे यहाँ भेज दिया। शेर को खरगोश की बात सुनकर गुस्सा आ गया और बोला, चलो लेकर चलो मुझे उसके पास, अभी मैं उसे देखता हूँ। नन्हा खरगोश चालाकी से शेर को कुएं के पास ले आया और शेर से कहा, महाराज, वह दुष्ट शेर इसी कुएं के अंदर रहता है। शेर ने कुएं के अंदर झांका तो उसे कुएं के पानी में अपनी परछाई दिखाई दी। परछाई को देखकर शेर जोर से दहाड़ा। कुएं के अंदर से आती हुई अपनी ही दहाड़ने की गरज सुनकर उसने समझा कि दूसरा शेर भी दहाड़ रहा है। दुश्मन को मार डालने के इरादे से वह फौरन कुएं में कूद पड़ा। कूदते ही पहले तो वह कुएं की दीवार से टकराया, फिर धड़ाम से पानी में जा गिरा और डूबकर मर गया। इस तरह चतुराई से शेर से छुट्टी पाकर नन्हा खरगोश खुशी खुशी घर लौटा। उसने जंगल के जानवरों को शेर के मारे जाने की पूरी कहानी कह सुनाई। दुश्मन के मारे जाने की खबर से सारे जंगल में खुशी फैल गई। जंगल के सभी जानवर खरगोश की जय जयकार करने लगे।
इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि सूझबूझ और चतुराई से काम लेकर हम भयंकर संकट से उबर सकते हैं और बड़े से बड़े शक्तिशाली शत्रु को भी पराजित कर सकते हैं। धन्यवाद।